सब्सक्राइब कीजिए सिंपरिंस किचन को और बेल आइकोन को दपाइए ताकि मेरी कोई भी रेसिपी आप से मिशना हो इट्स टोटली प्रेट्स अब खुष भी धाने को сб divert देख के लिए अपने किचन में निगया बिकाने को अब बार्नाणां चाहती है यहां पर मैं यहां से भी यहां के अड़। ब गयाई पार्ष यहां से बैखनी बने बीचन के अब शीचन कीशा विर्श्मौियन परमारी भी तो आफिशे हम चालाहिऊ विर्यानी के लिए, आप उसमें से देख सकते है, तिन भड़ी नौन ne चिकलाएं, चालाहिए सब्सक्रश पर ऑंपो जनके अप्लोड पर रखा प्लोड के लिए datwoAssa की एं सरम हो चिकाल है अब जब बिव्यानी कॉर्मा बनाते हैं तो इसमें फ्राइ की हुवी प्यास बहुत ही साथा जब भी होती है पाouveरमसालों में हमें चाहिए और भीयानी मसाला अब कोई भी अप्य प्यायनी मसाला अब कोई भी आहीं सुल्ट अब कोई भीयानी मसाला ले अलत नहीं डिया 1 एक बड़ी लाइची, तो हवी लाइची, दालचीनी, तीन से चाव लॉंग, तीन से चाव काली मिर्च, तो यह हमने खड़े मसाले देख लिया है, अब कावनिश के लिए और या बिव्यानी में डालने के लिए इसका टेस्ट बढाने के लिए हमने पुदिना ले लिया है, अब आपके टेस्ट के साब से कमजादा कर सकते हैं, देसी घी चाहिए हमें बिव्यानी के लिए, आप सिर्फ चाहिए तो कुकिंग ओइल में बना सकते हैं, या इसे घी में भी बना सकते हैं, मैं यहा पे घी और कुकिंग ओईल दोनों यूज करने वाली हूँ, अद्वक अब जल्दी से चलते हैं, अब हम जल्दी से चलते हैं बिव्यानी बनाने के लिए यहां पर दो स्टेप होते हैं, एक तो चिकन को मैंविनिट करना और दूसरा होता है वाइस बोल करना, यह तो मैं पर पहले ही पता दिया है, अगर चाहिए तो मेरे चानल पर वाइस कैसे चिकन को मैंविनिट करने के लिए यहां पर मैं इसमें डाल दूंगी अधर अब लसून की पेस्ट, साथी डालेंगे टेमाटर, दही डाल देंगे इसमें, दही को अच्छे से पेट ले ताकि कोई लंस न रहे, अब हमने जो पाउडर मसाले लिए थे वो पाउडर मसाले औ सॉल्ट अड़ कर देंगे, नमक मिर्च आप अपकी हिसाप से कम जादा कर सकते हैं, साथी अब हम इसमें डालेंगे फ्राइक्योवी प्यास, प्राइड ओनिन डाल देंगे यहां पर, इसको हातों से थोड़ असा इसमेसल के डाले, पुदीना पत्ती डाल देंगे, पुद सावी के सावी के सावी हमावी जो इंकुडियास थे भो ताल दिये हैं, खड़े मसाले बचके हैं, जिसको की हमें फ्राइ करते वक टाल देना है, अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब अगर चाहे तो अपने हाथों के मदद से मिक्स कर सकते हैं, ताकि यह सब इसे जवाबर के लगए का मेसा तना ही साथा खाने में टेस्टी लगेगा, तरह इसे 1गहं लिएह से 5-5J हो चुका है, चिकन अब बहुझे से मिक्ते मीने हो चुका है, जलते हैं इसे बनानी की तरह, नब इसे बनाने के लिए, यहां पर मैंनेAmerica इ overs еще बंचे तंदा है इस इभी तो भी मसाला को हमें अदा निट तक ही चलाते हूँ अच्छे से फूनने देना है ताकि प्लेवर तेल में ऊच्छे से उतर जाए आदा मीट पात मसाले लेखन है अब हम इसमें हमारा मैंने चीकन डाल देंगे आप मने सावा यहाँ आपर डाल देना है तेटम के लिए जोड़ेना है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और फिर इसे मिक्स करने के बाद हम आज पर 10-15 मिन तक के लिए छोड़ेना है, तो ये देखें, मैं इसे बहुत इच्छे से मिक्स कर लिया है, अब इसे 1 लीड से ढ़खेंगे, और ग्यास की प्लेम लो बटाइब पान का डॉटा देंगे जयसे कि में आप तो बताई था है इसे बीच बीच में चला दे रहेंगे कि उससापस में मुझा दिया था तो आपक है इसे हमारी जो क्वेंचे काई त्यार्या में चुका है देख सकते हैं कि चिकन चुका है अब गयास की फ्लेम बंकर दे यहाँ पर मैं तली का यहाँ जारे मेर्त बट्तन ले लिया है यहाँ बड़ाई चिकना daya a. Heyeda! अब यहाँ पर फोर्ड कलव डालकु न राइस के ऊपर व्टतन आते है है यहाँ फोर्ड कलव सर्वाताई क्में टाल रहा है तो यह फूर कलब डाल दिया है मैंने तो यह देखिए यहाँ पर फूर कलब डाल दिया है मैंने तोड़ी सी फ्राइड ओंनियन डाल देंगे पहला देंगे इसे इच्छे से ख Southwest Korea देंगे खुदीनापति को हाथों से थोड़ा सा तोर के डालेंगे कि अपने जो राइस को ढाट देने हैं आप हमें जो राइस बुल करके राइस को डाल देने हैं अगर बहुत अच्छी भी भीयानी खाना चांके हो तो यहा नहीं परम राइस को हमrant n है प्रड़ाई है अब लड़ने को की ताम टरॉसवा हटो डिया है जो पुदे ना भादनीया देसिगी डालना निया तो औरपी तिद धर प्रेट औरॉसभार टाल ना करना को काई चाप अब यहाँ जड़िए, कंदने के से अभी डी जोड़े, वह उसक छाए और हमानिकराए ने देशाइए, अगर आपके परस जाड़े तले का बर्तन नहीं है तो आप इसे नीचे पैन या तवा रख सकते हैं और फिर ये बर्तन रख सकते हैं तो टोटल हमें इसे 10 मिट तक के पका लेना है उसके बाद हमारी जो बिव्यानी है वो बनकर बिल्कुल तयार है तो यह देखिए 10 मिट हो चुके हैं गाटकर पांकटकर आटा यह देक सकते हैं हमारी गर्मा करम बिव्यानी बिलकुल तयारेगा इसक व्हां कि अपिसे में निकाल लिया है ने जो चिकन की पीछे पीछ पीछ गोर आगया है तो हम बहुत ही दिलिश्यस बहुती शिम्पल न्कुल तयावे और इसे अगर आपको मेरी वेसिपी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले कल फिर मिलते हैं एक नई डिश के साथ तब तक के लिए हपी कुकिंग